असलामलेकृम दोस्तो नमस्कार दोस्तो दोस्तो मेरा नाम अश्रमर खानेओ मैं इल्लेट जॉव कंसिटेंसी नई दिल्ली से बात कर रहा हूँ दोस्तो अभी जो मैं आपको काम बताने जा रहा हूँ यह company अलबर्राक एंड सन की company है यह government का semi government की company है वहां के राजा का ही company समझ लो यह सौधी अरबिया में है और यह पूरा का पूरा plant division है oil and gas का refinery का petro chemical का इसमें वही बंदे participate करेंगे जिनके पास oil and gas petrol chemical या refinery का experience होगा वही बंदे participate करेंगे नहीं भी experience है तो थोड़ा बहुत knowledge है तो इंटर्वू दो भाई क्यूंकि इंटर्वू देना आपका राइड बनता है selection होना ना होना वो तो किस्मर की बात है client के मर्जी है लेकिन मेरा काम है आपको बताना इसमें वही बंदे को पार्ट इंटर्वू किया जाएगा जिनका petrol chemical में या oil and gas में experience हो बहुत अच्छा अच्छा कैट्गरी है क्यूसी क्यूसी इंस्पेक्टर रहे सेफ्टी ऑफिसर रहे प्लानिंग इंजिनियर है साइट इंजिनियर है work permit receiver फोर मेंने work permit receiver अच्छा च्छा कैट्गरी यह पूरा तो इसमें जो बंदे participant करेंगे oil and gas के बंदे हो तो जादा बहतर है लेकिन जिसमें quantity जादा है कम से कम इसमें हमें 1500 वीजा है पंदरा सो वीजा कम नहीं होता है अलहम्दुल्ला बहुत होता है तो पंदरा सो वीजा आप पहले यहां पर देख लो आप यह पेपर देखो इसमें पाइफ फीटर पाइफ फीटर जो चाहिए पूरा oil and gas वाला बंदा चाहिए और इसमें सारे 300 इसमें सारे 300 सीट अब लेवल है 350 बंदे चाहिए पाइफ फीटर जिसका सैलरी 1100 से लेकर 1400 है खाना रहना ट्रांसबोर्ट मेडिकल एकामा सब कुछ फिरी है 1100 से लेकर 1400 वह भी बेसिक सैलरी से लेकर 1400 के बीच में आपको सैलरी लगाएगा वह भी 8 घंटे का इसके ऊपर आपको ओवर टाइम है पलस इसमें रीगर चाहिए 240 बंदे रीगर का जरुवत है 240 मतलब 200 की करीब सैलरी सेम है 1100 से लेकर 1400 है खाना रहना ट्रांसपोर्ट मेडिकल एकामा सबकुछ फिरी है पलस इसकाफ फोल्डर है 100 बंदे इसकाफ फोल्डर है सैलरी सेम है फिर उसके बाद पॉइफ फेब्रिकेटर चाहिए फेब्रिकेटर जो चाहिए 130 से 17 वो सैलरी है खाना रहना सबकुछ फिरी है 120 से 14 consegue स्टैंड बाइच मैन है बैइच जो है वो चाहिए हमें 60 बंदे 60 का इंडड़ चाहिए वाइर वाचर है यह तोटल हमें 200 बंदे चाँए सेलरी वही तेरह सो से, सद्राइब और फिटर का इगारा सो से, चौदा सो उसके बाद, वर्क पर्मिट रिसीवर, पॉर्में, वर्क वर्क पर्मिट रिसीवर सुपरवाइजर हमें कम से कम इसमें 300 के आसपास बंदे चाहिए वोर्क पर्मिट रिसीवर का ठीक है यह बंदे जो का सैल्डिय्ट जो है ओर में जो सैल्री 8824 सो है खान सबकुछ फिरी है और कर पचीस सो से 35 कहाना रहना सबकुछ फिरी है उसे बाद 245 चाहिए पचीस सो से 255 चैल्री है ve a 304 टांपनेशन स्ट फिरियर सेफटी ओफी सर चाहिए 2000 से 3000 से idea प्लानिंग इंजिनियर प्लाइनर चाहिए दो हजार से पैची सो से पैची सो साल रियर प्लस फूड फिरी तो यह ड्यूटी एट आवर का ड्यूटी है वीकली आपको सिट डे वरकिंग करना है एकसेप्टेड है उसके बाद एकसेड़ेवल है लेगन कंपनी चाहेगा आपको रखना तो आप रहो नहीं चाहेगा तो आपको इंडिया बेज देगा 1 Year का contract है 1 Year का guarantee इनलेट उफिस लेता है free food है, free accommodation है free transportation है 28 जून जो है आपका मंगलवार का दिन है मंगल वार को इसका इंटर्वू है क्लाइंट इंटर्वू होगा फेस टू फेस अठाइस जून को आपको अगर इंटर्वू में पार्टिसिपेट करना दोस्तों बहुत घीड़ वाला इंटर्वू है क्योंकि पंद्रसों वीजा अगर है तो कम से कम बलड़ के सोचो कितने सब्सक्राइब तो इसमें आप से रिक्वेस्ट है कि आप 27 जून मंडे को ही आप आफिस आ जाईए मेरा नाम अश्रफ खान है डिरेक्ट हमारे ओफिस इनलेट आफिस आप आई जाईए आपको उसी दिन एक दिन पहले आपका ऑल पेपर कंप्लीट कर जाएगा फाराम पा सब्सक्राइब तो आप सब्सक्राइब तो आप से इंटर्वू में आ रहे हो तो ध्यान रहे है अभी थोड़ा सा महौल खराब हुआ है हर जगा पर ट्रेन जल रहे हैं और कुछ प्रॉब्लम चल रहा है इंडिया में तो आप से रिक्वेस्ट है कि फोन करके करने के लिए हमारे ओफिस का पता मोबाइल नंबर सकुस यहां पर दिया हुआ है फोन जरूर कर लें कौज जरूर कर लें आप ऑफिस में इंक्वाइरी कर लें तभी आप इन्लेट ऑफिस में पहुंचे क्योंकि होता क्या है तभी इंटर्वू का डेट आगे पीछे होता है तो इसलिए आपको आने में आकर यहां परिशान होने की जरूरत नहीं है फोन करके ही आए फोन करके कर लें ऑफिस में अपना नंबर नोट कर वा लें कि आप इंटर्वू में आ रहे हो अगर इंकेस पॉस्पार्ण हुआ या कैंसील हुआ या डेट चेंज हुआ तो इनलेट ऑफिस दिल्ली ओकला सराई जुलैना नहीं दिल्ली में हमारे ऑफिस है इनलेट ऑफिस के नाम से ऑफिस का पता नंबर सब्सक्त है यहां पर आप फोन करके इंक्वारी कर सकते हैं और और दूसरा चीज़ सबसे इंपोर्टेंट आपको इसके इलावा जो काम में जो भी नया काम आएगा वह आपको मालूम चलता रहेगा ओके दोस्तों असलाम अलेकूम नमस्कार